नमस्कार साथियों स्वागत आपका हमारे यूट्यूब चैनल में आज का जो प्रेक्टिस सेट रहने वाला है इसमें मैंने उत्राखंड के प्रेशन आपके लिए हैं 50 प्रेशन ठीक हो गया तो पहला प्रेक्टिस सेट उत्राखंड का है तो क्वेस्टन की जो क्वालिटी आपके अब रहेगी फिलाल वह क्या रहेंगे आपके लिए स्राखंड Prime रहेंगे ठीक है पहला प्रेशन आयव बर्मह कमल किस को अरपित किया जाता है तो अप्सन नमबर सी जाएगा एक जनवरी 2007 को किया गया था ठीक है तीसरा प्रश्ण है चांदपूर गड़ का राज्य इस्ती था चांदपूर गड़ कहा था आपका चमोली में था और यहीं से क्या था यह आपका परमार या परमार वन से वो प्रारंब हुआ था चौथा प्रश्ण है सर्ट की घटना किस वर्थ हुई थी तो सर्ट की घटना 5 सितंबर 1922 को हुई थी और सर्ट कोई क्या कहा जाता है कुमाओ का बार्दोली कहा जाता है कुमाओ गड़वाल का बार्दोली आपको पता है गड़वाल का बार्दोली पुछ जाएगा तो आप क्या बोलेंगे स्वरी गड त्वाल का बाढ़दोली हो जाएगा तीक है अगला पांचों प्रेश्ण है सकलाना विद्रो कहां घटीत हुआ था तीहरी में हुआ था ठीक हो गया चलिए शट्मा प्रेश्ण है निम्न में से कौन सी नदी हिम्नद से नहीं निकलती यमुना यमनोत्री ग्लेशियर से निकल से निकलती है जो आपका कौसी नदी जो है आपका यह हिम्नस से नहीं निकलती है बलकि यह बागयस्वर में आपका धार पानी धार नामक अस्तान से निकलती है ठीक अगला साथों प्रश्ण है सुन्दर ढूंगा हिमानी उत्राखंड के जन्पत में सुन्दर ढूंगा कहा पर है आपका बागेस्वर में मैका तोली हो गया आपका कफनी हो गया पिंडारी हो गया पिंडारी तो खेट चमुली बागेस्वर पिथार अगर तीन हो जग है मैका तोली हो गया कफनी हो गया सुंदर धूंगा हो गया सारे कहें बागेस्वर में उतराखन राज्य का सैक्ष मान में कहां पर है ये देरदून में है इस Lindsay इसकी डोहजार दो में वह थी तब ये नयन पार में दगर में था दोहजार साथ में इसको कहा कर दिया ग सब्सक्राइब है ना भारत हैवी एलेक्टिकल बीच इल बेखल बेखल आपको हो जाएगा हर्दवार मोझागा और डील आपको दितन मोझाएगा ठीक तो दसवाँ प्रशना निमल लिकित में से हिमालेंड गजिटर पुस्तक के लेखक कौन है तो हिमालेंड गजिटर आपक खागता है विशुषव दत शकलानी जी को अगर विरिक्ष मित्र आ गया लेख का सुन्दालाल-रभववग्र. पदम श्री सिवानी गौरा पंथ कोन थी गौरा पंथ जो द नियुक्षि , पर आप लगधा है अगला प्रेस्टन है निमन लिखित में से चंदर सिंग गडवाली का वास्तविक नाम क्या था चंदर सिंग गडवाली का वास्तविक नाम था चंदर सिंग भंडारी उत्राखंड में निमन में से कौन सा मंदिर सरवाधिक उचाई पर इस्तित है तो सरवाधिक उचाई पर क हो जाएगा वार जो नंबर है देश में कौन सा अस्थान है कि आपका सतरुवां हो जाएगा पुरुष साक्षरता में तिरवा हो जाएगा में में 20 हो जाएगा ऑसत्स तर्वां आस्तान हमारे राज्यका तर्ण इस तरिया उड़ गठार कहां पर इस्तित है यह आपका का गोचर चमोली में है ना बुग्याल उत्रकासी के की जिले में इस्तित है यहां पर बुग्यालों के नाम दिये है बगजी बगजी तो उत्रकासी में नहीं है दयारा बुग्याल उत्रकासी में तो आप्सन नंबर सीज का ठीक हो जाएगा उत्राखंड में विकेट विकेट का बंदोबस्त का संबंद है सरकारी इस तर पर जमीन की 25 जो भी मतलब वहां पर सरकार थी जो भी राजा था या जो भी कुमाव कमिशनर था उनके द्वारा जब अपनी जो भूमी थी उसका जब पहमाईस की जाते उसको नापा च्हाबा जाता था उसे सेवन में उत्रा खंडर राज्जय का उची न्यायले इस तीते तो उची न्यायले आपको पता या निताल हो जाएगा उत्रा कटन में असोख सिलालालेक कहां पर इस तीते प्च्छिन आप publish नंदा राज्जात का प्रकरण क्या है तीर्त यात्रा रीतिव्धि- तरह में जाती है उत्राखंड के 5 परियाग है नंद्र परियाग होजाएगा किकी धारज सब्सक्राइब परियाग उसलिए और थाली वादियंत्रों का परियोग मुखे रूप से होता है ढ़ जागा सब्सक्राइब सबसे अधिक जन्शंख्या वाली जन जाती है तो पहली आपको पता है थारू है दूसरी कॉंड वी बोले सकते हैं तो ये क्या है एक परकार के लोग चितर होते हैं उत्रा खंड की दूसरी सबसे अधिक जन संख्या वाली जन जाती है तो पहले आपको पता है धारू है दूसरी कौन सी जाएगी जौन सारी और गड़वाल की सबसे बढ़ी अगर पुछ जाएगा तो कौन सी आजाएगी जौन सारी आजाएगी तो नंदा देवी मंदिर है तो नंदा देवी मंदिर आपको अलमोडा में इस्तित हो जाएगा उपसर नंबर डेस का सही रहेगा थर्टी फॉर वां प्रेशन है गेर सेलन को ग्रिसम कालिन राजजानी कब घुसित किया गया तो आपका सिदा सिदा आंसर हो जाएगा दो हजा बीस में इसको घुसित किया गया था थर्टी फाइवां प्रेशन हमारे पास है कुमाव साहित्ते के प्रेथम कवी कौन है तो गुमानी पंत कवी गुमानी पंत को क्या माना जाता है कुमाव साहित्ते का प्रेथम कवी माना जाता है थर्टी शिक्सवां प्रेशन है हमारे पास इचारी बांध प्रविजना किस नधी पर इस्तीत है इचारी बांध आपका देरा द्रूमें पढ़ता है और यह नधी पर इस्तीत है टौस नधी आपस नमबर सी आपका बिलख WILLकुल सही स्य क्रेस्ट हो जाएगा 37 आपर पर सुन्मारे पारे पास है नालंदा अविलेक में बंगाल के 21 पाल सासक ने गड़वाल छेतर पर आकर्मन किया था नालंदा अविलेक के अनुसार आपका पाल सासक धरम पाल के द्वारा इस गड़वाल छेतर पर आकर्मन किया गया था कविसे नमबर थाटी नाइन कत्यूरी की दरभारी भासा थी वो संस्कृत थी और आपका जो उनकी आम बोल चाल की भासा थी तो वो क्या हो जाएगा पाली भासा हो जाएगी है अलमोडा जिले में इस्तित खगमरा के लेकर निर्मान किसने कराया था? भीजम चंद के द्वारा करवाया गया था 42 प्रशन है किस प्राग एतियासिक के सहल चित्र में योग मुद्रा में मानव का चित्रान मिलता है योग मुद्रा फलसीमा अलमोडा से मिदा है आमको है ना अब आप लोग कभी कभी क्या करते हैं क्वेशन पूरा नहीं पढ़ते हैं आपने फलसीमा ए में देखा ए मार दिया नहीं पूरा क्वेशन पढ़ना है फलसीमा अलमोडा सारे क्योंकि फलसीमा ही लिखे वे हैं ठीक प्रथम बैठक कवी थी तो यह आपका 9 से 11 जून 2014 को आयोजित हो गी थी रिगवेद में उत्राखन छेत्र के लिए क्या कहा गया है तो यहाँ पर रिगवेद में दे भूमी या मनुस्यों की भूमी कहा गया है अपसन नमबर 45 गड़वाल सर्व दलित परिस्त का गठन में किसके दौरा किया गया था तो यह किया गया था आपका उपसन नमबर 2 जयानन्द भारती के दौरा कोसन पुराणों के अनुसार मानव की आदी पूरु मनु का निवास अस्तान और धन के देवता कुबेर के राज़ानी बद्री कासरम के पास के इस अस्तान पड़ थी तो यह थी आपका कहां पर अलका पूरी में पुर्थी पती साह के बेटे जो मेदनी साथ है उनके द्वारा ही बात में सुलेमान सिको को पकड़ाया गया था इसलिए मेदनी साह को ही क्या कहा जाता है बहदुर पिता की डरपोग संतान 48 प्रश्ण है बाड़ा वाला यग्यवेदिकाओं का निर्मान किस राजा के द्वारा कराया गया था बाड़ा वाला में यग्यवेदिकाओं का निर्मान जो करवाया गया था स्थील वर्मन के द्वारा करवाया गया था क्वेसन नमबर 49 फो में ठांडक आंदोलण संबंदी था ये आपका मज़ोरों से संबंदी आंदोलण था ओफ्शन नमबर A इसका बिल्कुल सही रहेगा question number 50 है बौत धरम का विरोध करने वाला प्रत्थम कत्यूरी सा सकता तो बिल्कुल कौन हो जाएगा भूदेव ये बौत दों का क्या बोला जाता है कट्टर विरोधी कहा जाता है भूदेव को ये थे उतराखंड के आज 50 प्रस्टन जिसने भी पूरा पेपर सॉल्फ किया है तो वो जरूर क्या करें अपने नंबर कमेंट बॉक्स में टाइप करें हमारे गुरूप में भी और यूटूब में भी है न आज की वीडियो में इतना ही धन्यवाद